इससे छोटे छोटे डिस्प्यूट अलेक्शन में नजदे हैं से लेजडिसी कांसल के तो इस पर आपके एज़ान पी क्या स्टेट में रहेगी है। बारतिय जनता पार्टी करगिल में यहां पे जितने हमारे कारकुन है जितने में भी यहां पार्टी में शामिल हुए हो अभी तक सभी लोग मिल के काम हो रहा है। प्रटिंग चल रहा है तो सभी लोग मन के हमने स्टेट से भी एलान किया सभी करकुन भी इसी बात से राजी रखते हैं कि हाजी साब के लीडर्शिप में हम करगिल के चुनाफ बारतिय जनता पार्टी जितने का पूरा कोशिश करेंगे और मोधी जी ने जितना काम गाउं गाउं में गरीब के लिए किया वो साब लोगों को बताने के हम कोशीश करेंगे सर जिस तरह हजी साब के आपने पूछा ना आप अब जो डिस्वीट की बात कर रहा है यह डिस्वीट नहीं होता है पार्टी में अपना गर का परिवारे वाली बात होता है हमने कभी किसी को या कई प्रेस रिलीजिश करेंश कर पार्टी में होता है बट्रेक्र पार्टेमें औरा नियुक्र नशेब क्या सभी ए कोई किसी पीठे हैं वो कि से कर पाउर पर बेठ हैं आपको पता है यह है को पर यह कोई हमारा डिस्प्यूट नहीं है खूर पूणक घृक्च कैया टेस्ता करेठा क्या समय हो गया थे और यह हो assists अग्ल में सब दूर हो गये इस वका हमारा सब कुछ कम्रीड हो चुका है, हमारा सब कुछ यो इशु था वो सब हमारा हो चुका है, तो इंशालला कल पर सुनता आपको इस से भी ज्यादा आप लोगों को इंफॉरमिशन मिस जा। सब करें अपने संगठन के साथ पर पर इंटरनल ही रहे गाएंगे अपने माँ बेहनों से मिलना है, हमको पहले सी में पहले शुरॉआत में का है, थोड़ा भी भूत घेब हैंए अमेर बीच में, गाउं के वीज में तो गाउं में जाके बात करेंगे, उसकी पात फिर हम मसला मशरा का कि हम आगे क्या करने हो देगे हैंगे, अब बहुत दूरे अभी, वहां तक जाने के लिए, लेकिन आज क्लियर ये हुआ है, ऐलान किया है, हजी साब हमारे कारगिल के बारतिया जनता पार्टी का सबसे टॉक्मोस लीने लीडर है और रहेगा, और हजी साब के गाइडेंस में, हजी साब के देखबाल में, हजी साब के लीडर्शीप में हम इस चुनाव में जा रहा है, और पार्टी के और से, अब बड़े एलेक्शन हजी साब लीड कर रहा है, तो समझ देना चाहिए हजी साब का क्या लदाख बीजेपी में स्टेट है, तो अब आपको कितना उमीद है कि आप भी आपने बॉला की डॉलर्मेंट कम बहुत हुआ है यूटी बंदे के बाद, और बीजेपी ने जोज नहीं करेंगे, मोदी जी के काम को ना उमीद नहीं करेंगे, करगिल की विकास को ना उमीद नहीं करेंगे, जितना तरकी मोदी जी आने के बाद यहां हुआ, चाहे वो आप सियरेफ जो है पहले का स्कीम था, लेकिन मोदी जी आने के बाद लदाक में आना शुरू हुआ, प्रदान मंतिरी गरम साड़क योजना में 50 साड़क स्कीम नया आये है, पुराना हमारा चल रहा है, कम्प्लीट हुआ है, मोबाल टावर, हाद जहां भी आप गिने, जल जिवन मिशन से लेके, राशान से लेके, दवाई से लेके, जन ओशोदी से लेके, गोर्डन कार्ट से डिबी टी से लेके, कोई ऐसा जगाई नहीं छोड़ा है, बारतिय जनतापाटी और सेंटर गौर्वर्मन्ट ने, और यूटी बनने के बाद लदाक जो है, सीधा सेंटर गौर्मन्ट रूल करते हैं, उसके बीच, अगर हमारा काउंसिल भी बारतिय जनतापाटी के हाद मे करगिल के आवम देते हैं तो जितना तरकी यहां पे रुक रुक के चलते हैं वो स्पीड बढ़ के चलेंगे यह मेशौर करना चास आता है नारास नहीं है जन्सकार वालों ने डिस्टिक मांगा है हमने पांच साल में देने का वदा किया है अभी पांच साल होने में हमारा टाइम है लेकिन जन्सकार का विकास देखके जन्सकार के लोग बहुत खुश है काउंसिल एलेक्शन में आपको रिजल मिल जाएगा डिस्ट पर्लिमेंट में चिला के बोला है यह बहुत बड़ी बात होते हैं पर्लिमेंट में जब स्ट्रेस लगता है पर्लिमेंटरी रिकोर्ड में आता है आप नुमाइन दे, आप नी बोलेंगे तो और कौन बोलेंगे मारे इससे पहले भी नुमाइन दे थे लुद relationships. कर नहीं कर रहहुं कि लोगों के gratis के लोगों के ला रहा हूं कि तो इस्दिक्सके कोई कुन तो हमाँ पूरा कोशी से 99% हमारे और से होजाना चाहए। बस आखरी सवाल हो किसे चलते चलते एफेक्स केड़ी का आप मोमेंट को किस तरह देखते हो एस एमपी लदाख उनके फॉर पॉइंट मेमरेंडम को आपका कितना सपोर्ट रहेगा देखिए मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है ये फॉर पॉइंट एजेंडा अलग से क्यों चला रहा है सीधी बात यह है प्रदान मंतरी मोदी जी ने बारतिया जनता पार्टी ने लदाख को यूटी दिया यूटी के साथ बजट दिया लदाख के लोग बहुत खुश है सेफगाट का मसला है वो हम भी उठा रहे है कॉंस्टिटुशनल सेफगाट के मसला जमीन को वो हम भी उठा रहे है पार्लिमेंट में एक दो दाफा बोल चुके है इस बात को फिर अलग से सियासी दुकान चलाना है तो जम्मूरिया थे सिक शेडूल और स्टेड हूट में क्या है उप उन्हीं को पूछे कि सिक शेडूल है क्या लोगों को समझाए देखिए जो हमार पास डिगरी कॉलेज तक है सिक शेडूल में यही काउंसिल के पास मेडिकल जो डिस्पेंसरी सेंटर रहेगा गाउं में छोटे-छोटे होते अभी हमारे पास डिस्टिक होस्पेटल चलाने का पावर रखते हैं तो सिक शेडूल में ऐसे बहुत सारे खमिया है जो इस काउ काउंसिल को आवर बी स्ट्व हो अभी जितना स्ट्रोंग है इससे और स्ट्रोंग है आप तो सीख सिरू बतां कि यह बता रहे कि कांसिल को कंजोर करें शिख से पढेंना से संग की मिशाल ठीक से देखाना अभी सुनने को मिला सर यूनिन गार्मेंन्ट के जानेब से काउं है कारगील में बारतिय जनता पार्टी ऑफिशल 7 हजी साब हमारा नेता होगा हजी सवरवाय कारगी में आ बारतिय जनता पार्टी कांसिल पल सब्छेबर हो चुका है हमारा सब कुछ यो इशू था वो सब हमारा पूरा हो चुका है तो इंशालला कल पर सुनता आपको इस से भी ज्यादा आप लोगों को इंफॉर्मिशन में सब्सक्राइब या कि आपकी इशू थे थोड़ा बता सकते हैं अभी हमारा संगर्ठन साप ने बताया पार्टी का इंटरनल मामला है वो पार्टी इंटरनल ही रहे अप जब आप ले से करगी के तरवा रहे थे जब आप पहली बार कर ले उस टेंप आपने नाराजगी सार किया पाटी से यह तोब आपको बैटे का या बटे को तो बाई भाई का कुई इस्यू dilema न॓이 ला अगयंकर सकी। इंटर्नल मसला है इसको पॉब्लिक में लाने की कोई जूरत नहीं हमने आपको सफाय दे दिया उसको में आया नाराज़गी नहीं था हमने अपना एक प्रेविंस दे दिया हमारे जो डिमांड से हमारे जो वरकर के जो डिमांड से वह फुल्फिल होगा तो हम अगे भी इंश हमने पिशेपी जोईं किया है चोड़ने के लिए हमने लोगों की काम करना के लिए काम के ली किस्ट जोई प्रोकुण की लोगों ने अए वह औरना मेरभी जीपी के साथ को कुछितिक अगरिमेंट है सर के आप काउंसिल के एलेक्शन लट रहें देखेंगे अभी अभी हमारा दो मेना है अभी साथ किस कुद्धे पर एलेक्शन लट रहें सर इस बाहर देखेंगे भई अभी शुरुआत है अभी मुझे गाउं जाना है गाउं गाउं में जाके अभी मारे मा बेहनों से मिलना है हमको पहले सी मैंने पहले शुरुआत में का है थोड़ा भी बहुत घेब है हमेर बीज में गाउं के बीज में पूरा कोशी से हमारे सरकार रहते हुए मैं खुद MP रहते हुए हाजी साथ यहां पे रहते हुए हम सबा हमारा कोशी कि करगिल में सिविल जल से जल उतरे यह इसको नाकमियप नहीं मनना चाहिए और आने वाले धीनों में करगिल देलेक्शन से पहले या बाद में यहां से बहुत बड़ा डेलेक्शन भी लेके जाएगा और हम इसको और भी ताकत लगाएंगे जितना हो सके हम कोशीज करेंगे कि जहाज जल से जल चले अब जमीन का मसला जब यहां रहते हैं मैंने शुरू में बोला जब करगिल से हमने ट जो करमचरी है उनको लाया यहां पे ना उनको डीजी सीय का अपूर्वाल था ना एयरपोड ऑथरीटी का अपूर्वल था ना मिनिस्ट्री अप सिविल एविशन का अपूर्वल था ओ तो ऐसे पब्लिक को बेवकूब बनाने के लिए मैं रिकोर्ड में मेडिया में बता हूं आपको जो ले में हमारे जो एयरपोड ऑथरीटी के जो काम कर रहे है डारेक्टर से नीचे वो लोग यहां पे आके मीटिंग करके प्रेज रिलीज दे रहा है यह तो आवाम को बेवकूब बनने के बादे आपके सरकार भी तो नहीं कर बारे हैं सरकार अभी खतम नही हुआ है मुक् pathway का साल होने में और एक साल है शमांए बचा है एक साल पूरा बचा है हमारे लिए एक सल बहुत है देखिने कुछ Bio की देखे दो हजारास से पहले Naganda का आश्यरेंज तो सब खोग्ला है सब को पता है को रस ने जो जीला लदाक का पहला भारतिय जनता पार्टी का वहित MP हूँ, करगिल के एरपोर्ट के बारे में, परलिमेंट में हमने चिला के बोला है, ये भी बहुत बड़ी बात होते हैं, परलिमेंट में जब स्ट्रेस लगता है, परलिमेंटरी रिकोर्ड में आता है, आप नुमाइन दे, आ मैंने बोला करके, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि लोगों के रिकोर्ड में ला रहा हूं, कहने का मलब है, इस से पहले क्या लदाग में MP नहीं था, कारगिल से कोई चून के नहीं गया, हमारा पूरा कोशी से 99% हमारे और से हो जाना चाहिए, बस आखरी आप मोमेंट को किस तरह देखते हूं, इस MP लदाग उनकी 4.